Hello friends, myself Professor Praveen Goswami, Department of Zoology, Poddar International College. Today we will discuss about phylum Coelenterata. आज हम सिलेंट्रेट फाइलम के जनरल कैरेक्टर्स, यूनिक फीचर्स और coral reef के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जनरल कैरेक्टर्स सिलेंट्रेट के। सिलेंट्रेट की total 9000 species around the world है। इसका नाम सिलेंट्रेट जो एक यूनिक फीचर सिलेंट्रॉन से पड़ा है, इनमें एक कैविटी पाई जाती है जिसे सिलेंट्रॉन कहा जाता है। इस सिलेंट्रेटा जो वर्ड है उसको ल्यूकार्ट ने 1847 में कॉइंट किया। इसमें एक और नाम दिया गया, इसको एक और नाम दिया गया जिसको निडेरिया कहा गया है। इसे निडेरिया फाइलम भी कहा जाता है क्योंकि निडेरिया मीन्स एक जनरल वर्ड, ग्रीक वर्ड है। निड का मतलब, इसका मीनिंग यहाँ पर स्टिंगिंग सेल होता है, जिसका यहाँ पर एक यूनिक फीचर है सिलेंट्रेट में जिसको निमेटोसिस्ट कहा जाता है। सिलेंट्रॉन कैविटी एक यूनिक कैविटी होती है। इसके अलावा इन सिलेंट्रेट्स में रेडियल सिमेट्री पाई जाती है, cell tissue grade body organisation होता है, इनकी बॉडी डिप्लोब्लास्टिक होती है, अर्थात इनकी बॉडी का फॉर्म एक्टोडर्म और एंडोडर्म से होता है। ज़्यादातर ऑल आर मेनली एक्वेटिक होते हैं और एक्वेटिक में भी मोस्टली मेराइन इन नेचर होते हैं। ये सॉलिटरी, एकल, कॉलोनियल और साथ में आधार लग्न भी होते हैं। ये कुछ प्राणी फ्री स्विमिंग भी होते हैं। इनमें यूनिक फीचर होता है, वह डाइमॉर्फिज्म के नाम से जाना जाता है, जो पॉलिप और मेडुसा स्टेज में देखने को मिलती है। इनमें एक और यूनिक कैरेक्टर है, that is a metagenesis और अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, पीढ़ी एकांतरण जिसे सामान्यतः कहा जाता है, कि जिसमें एक ही ऑर्गेनिज्म में दो अलग-अलग रूप पाए जाते हैं। इनमें एसेक्सुअल फेज जनरली पॉलिप में होता है और सेक्सुअल फेज मेडुसा में देखने को मिलता है। इनमें एक और यूनिक फीचर होता है जिसका नाम है POLYMORPHISM. इसका मतलब यह है कि इस एनिमल में, सिंगल एनिमल में सेवरल मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। इनमें अलग-अलग जूइड्स पाए जाते हैं, डैक्टाइलोजोइड्स, गैस्ट्रोजोइड्स, गोनोजोइड्स। नेक्स्ट, इनके अल-, आ, अन्य कैरेक्टर्स में इनमें हाइपोस्टोम पाई जाती है, इसके माउथ में सराउंडिंग टेंटिकल्स पाए जाते हैं, सिंपल माउथ is present होता है, एनस इनमें एब्सेंट होता है।
इनमें एक और यूनिक नॉन सेल्यूलर लेयर पाई जाती है जिसको मीजोग्लिया कहा जाता है। जेलीफिश में सबसे थिक पार्ट होता है, इसीलिए उसका नाम जेलीफिश रखा गया है। इसके अलावा इनमें प्रेजेंस ऑफ नीमेटोसिस्ट सेल, जो सबसे यूनिक फीचर बताया था मैंने, वो भी पाया जाता है। इन सब के अलावा इनमें डाइजेशन इंट्रासेल्यूलर और एक्स्ट्रा सेल्यूलर दोनों से होता है। रेस्पिरेटरी, सर्कुलेटरी और एक्सक्रीटरी सिस्टम इसमें एब्सेंट होते हैं। इनमें सेंस ऑर्गन स्टेटोसिस्ट पाई जाती है जिसमें ऑसिलाई और ऑल्फैक्टरी पिट्स पाए जाते हैं। रिप्रोडक्शन इनमें ए सेक्सुअल एंड सेक्सुअल दोनों टाइप से होता है। इनका लार्वा प्लेनुला लार्वा जो कि ओबेलिया में और इफायरा लार्वा जो कि ऑरेलिया में होता है। इनका क्लासिफिकेशन जो बेस है वो पॉलिप और मेडुसा के आधार पर होता है। नेक्स्ट, इनकी तीन Classes हैं, हाइड्रोजोआ, स्काइफोजोआ और एंथोजोआ। हाइड्रोजोआ में जो मेनली पार्ट होता है कि इनमें दोनों अवस्थाएं पॉलिप और मेडुसा दोनों पाई जाती हैं। एक टर्म है हाइड्रोजोआ, ग्रीक टर्म है। हाइड्रोज का मतलब वाटर है, जोइड्स का मतलब एनिमल्स है, पानी में पाए जाने वाले एनिमल्स, ये नाम है इनका, इसीलिए इनको हाइड्रोजोआ में रखा गया है। इसके उदाहरण है hydra, Obelia, Bougainvillea, Physalia, Velella and Porpita. इसी टाइप से सेकंड क्लास है इसकी स्काइफोजोआ, जो कि स्काइफो वर्ड एक कप लाइक स्ट्रक्चर एनिमल जिनमें होता है वो माने जाते हैं। ये भी मेराइन है और इसके साथ साथ इनमें कुछ यूनिक फीचर्स भी देखने को मिलते हैं जो आगे फर्दर डिस्कस करेंगे। इनके एग्जाम्पल हैं ऑरिलिया, राइजोस्टोमा। ऑरिलिया को जेलीफिश के नाम से जाना जाता है, इनमें किसी भी प्रकार का स्केलेटन नहीं पाया जाता। तीसरी क्लास है जिसका नाम है एंथोजोआ। एंथोस का मतलब होता है फ्लावर। फ्लावर लाइक जो एनिमल्स होते हैं उन्हें एंथोजोआ कहते हैं। ये भी सारे के सारे मैराइन इन नेचर होते हैं, सॉलिटरी होते हैं, कॉलोनियल होते हैं। नेक्स्ट, ये डिफरेंट एनिमल्स के बारे में डिस्कशन अपन करेंगे जिनके एक फिगर डायग्राम दिया गया है जिसमें जेलीफिश है, मेट्रीडियम है, हाइड्रा है, ओबेलिया है। फर्स्ट वन क्लास हाइड्रोजोआ, जैसे कि अपन बता चुके हैं hydra means, hydro means water होता है, जो इट्स मतलब एनिमल्स होते हैं। तो ये सारे एनिमल्स जो हैं ये पानी के अंदर पाए जाने वाले हैं। इनमें दोनों टाइप की स्टेज पाई जाती है जिसको पॉलिप और मेडुसा कहते हैं। इनमें स्केलेटन और हॉर्नी स्ट्रक्चर पाया जाता है और स्केलेटन इनमें कैल्शियम कार्बोनेट का पाया जाता है। नेक्स्ट, ये डिफरेंट एग्जाम्पल्स हैं हाइड्रोजोआ के जिसमें आ, ये बताया गया है कि ये ये वलेला है, पोरपिटा है, फाइजेलिया है, है बोगनवेलिया है। नेक्स्ट वन, हाइड्रोजोआ जो क्लास है उसके डिफरेंट ऑर्डर्स हैं। पहला ऑर्डर है, फर्स्ट ऑर्डर है हाइड्रोइडिया।
हाइड्रोइडिया में सॉलिटरी और कॉलोनी फॉर्म होती है, पॉलीपॉइड जनरेशन इनमें देखने को मिलती है और सेंस ऑर्गन इसमें मेड्यूसा और ऑसिलाई स्टेटोसिस्ट देखने को मिलती है। इसके दो बेसिकली सब ऑर्डर हैं, एक एंथोमेड्यूसी और दूसरा है लेप्टोमेड्यूसी। इसमें एग्जाम्पल आते हैं हाइड्रा एंड ओबेलिया। नेक्स्ट, इसका अगला ऑर्डर है जिसका नाम है मिलीपोरिना। जो मिलीपोरिना होता है ये भी कॉलोनी कॉलोनियल होता है, कोरल लाइक हाइड्रोजोआ होते हैं ये, और विदाउट इनमें पेरिसार्क नहीं पाया जाता। मिलीपोरा इसका एग्जाम्पल है। ऑर्डर थर्ड है स्टा लेस्ट्रिना, ये ये भी कॉलोनी कोरल लाइक हाइड्रोजोआ होता है। कॉलोनी है वो टू काइंड्स ऑफ जूइट्स, इसमें दो टाइप के जूइट्स होते हैं, डेक्टाइलोजोइट्स और गैस्ट्रोजोइट्स। इसका एग्जाम्पल है स्टाइलेस्टर। नेक्स्ट जो ऑर्डर है वो है order fourth, that is Trachelina. Trachelina इसमें पॉलिप जो स्टेज है वो रिड्यूस हो जाती है या फिर अब्सेंट हो जाती है। इसके दो मेन सब ऑर्डर यहाँ दिखाए गए हैं। पहला सब ऑर्डर है ट्राई ट्राइकेमेड्यूसी और दूसरा सब ऑर्डर है नार्कोमेड्यूसी। नेक्स्ट, इसके बाद नेक्स्ट आता है ऑर्डर साइफेनोफोरा, लास्ट ऑर्डर है ये। इसमें साइफन टाइप की एक्टिविटी देखने को मिलती है, साइफन स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, इसको पॉलीमॉर्फिक कंडीशन होती है, इसमें फ्री स्विमिंग होते हैं, ये फ्लोटिंग कॉलोनियल हाइड्रोजोआ होते हैं। इसके भी फर्दर जो ऑर्डर्स हैं उसमें पहला सब ऑर्डर है काइलो काइलेकोफोरा और पाइसकोफोरिडा। नेक्स्ट वन जो है वो है Scyphozoa class. Scypho means cup, zoids mean animal, cup like animal होते हैं। इसमें जेलीफिश को लिया गया है और मेड्यूसी आर एक्सक्लूसिवली मैराइन होता है इसमें। और इसके अलावा मार्जिनल सेंस ऑर्गन्स होते हैं, टेक्टो टेक्टाइक्यूलोसाइट्स देखने को मिलती है। नेक्स्ट, ये डिफरेंट एग्जांपल्स दिए गए हैं जिसमें ऑरेलिया को देखा गया है जो जेली लाइक स्ट्रक्चर है, इसके बाद राइजोस्टोमा देखा गया है और एक उसके बाद ल्यूसिकाइमेरिया दिखाया गया है। हाइड्रोजोआ के बाद अपन सेकंड क्लास स्काइफोजोआ की बात कर रहे थे। स्काइफोजोआ में पहला ऑर्डर है स्टेरोमेड्यूसा मेड्यूसी। स्केरोमेड्यूसी जो है, स्टेरोमेड्यूसी जो है सेसाइल सेडेंट्री स्काइफोजोआ अटैच होता है एंड एबोरल स्टॉक में। बॉडी ग्लोबेट स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। लार्वा इसका पेलिनुला होता है। एग्जाम्पल है ल्यूसिरिनिया और हेलीक्लाइटस। सेकंड ऑर्डर है इसका क्यूबोमेड्यूसा, क्यूब लाइक मेड्यूसा होते हैं इसमें। फ्री स्विमिंग स्काइफोजोआ है और वार्म एंड स्वॉलो वाटर में ये देखने को मिलता है। बॉडी क्यूबिक है इसीलिए इसका नाम क्यूबी मेड्यूसा दिखाया गया है। फोर पर रेडियल टेंटिकुलोसाइट्स इसमें देखने को मिलते हैं।
अगला पार्ट नेक्स्ट, तीसरा ऑर्डर है कोरोनेट। कोरोनेट ये फ्री स्विमिंग, अ, स्काइफोमेड्यूसी होती है और इनहिबिटिंग डीप वाटर्स में ये पाए जाते हैं। बॉडी कॉलोनियल होती है, डोम शेप्ड होते हैं, अम्ब्रेला प्रोवाइड ग्रूव्स, इनमें प्रोवाइड ग्रुप्स प्रोवाइड किए जाते हैं, होते हैं। इसका एग्जाम्पल है पेरिकोल्पा और पेरीफाइला। नेक्स्ट थर्ड क्लास है that is Anthozoa. Anthozoa means, uh, anthos means flower, zoos means animals. Flower like animals होते हैं, solitary colonial exclusively marine form में होते हैं ये भी। इनमें, अ, polyp और medusa stage is all together absent, दोनों ही अब्सेंट होती हैं। और इसके साथ साथ इनमें कुछ यूनिक फीचर्स भी होते हैं। स्टोमोडियम इसमें प्रेजेंट होता है, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी डिवाइड होती है दो पार्ट्स में, mesoglea contain fibre containing tissues, amoeboid cells इसमें देखने को मिलती हैं। Nervous system typical nerve, nerve net without a, uh, concentrated CNS होता है। गोनेड्स जो होते हैं वो एंडोडर्मल इन ओरिजिन होता है। ये एग्जाम्पल है जिसमें गोर्गोनिया, कोरेलियम, पेनेटुला, मेड्रिपोरा ये दिखाए गए हैं, मेट्रीडियम। नेक्स्ट आता है इसका पहला सब क्लास है एल्सायोनेरिया। यह इसमें कॉलोनियल मैराइन फॉर्म्स होती हैं। पॉलिप इनमें लॉन्ग और शॉर्ट सिलेंड्रिकल टर्मिनेटिंग ओरल होता है। इसके अलावा इनमें एट कंप्लीट मेसेंट्रीज प्रेजेंट होती हैं। नेक्स्ट इसकी जो ऑर्डर है वो है, पहला ऑर्डर है इसका स्टेलो, स्टेलोनोनिफेरा। स्टेलोनिफेरा, स्टेलोनिफेरा का मतलब है कि ये ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन में पाए जाते हैं और, अ, सोलन, सोलेनियन ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर इनमें देखने को मिलता है। ट्यूबिफोरा इसका वेरी गुड एग्जांपल है, ट्यूबिफोरा जो यूनिक फीचर है इसका, यूनिक फीचर लिए हुए। नेक्स्ट है टिलेस्टिसिया, टिलेस्टो इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट इसका अगला ऑर्डर है एल्सायोनेसी, जिसमें एल्सायोनियम इसका एग्जाम्पल है। कॉलोनी मशरूम शेप्ड होता है, branched into, uh, stout blunt processes होते हैं। नेक्स्ट लास्ट ऑर्डर है इसका कोइनोथिकेलिया। कोइनोथिकेलिया जो है वो भी एक यूनिक फीचर रखने वाले। Skeleton is massive, composed of crystalline calcareous fibre of calcium carbonate, not of fuse spicules. इसमें फ्यूज स्पिक्यूल्स नहीं होते। इसका एग्जाम्पल है हीलियोपोरा। अगला नेक्स्ट इसका ऑर्डर है, अ, गोर्गोनेशिया। अ, गोर्गोनेशिया, गोर्गोनेशिया में गोर्गोनिया जिसको सी फैंस ज्यादातर इसमें आते हैं। कोरेलियम भी इसी ग्रुप का बिलोंग करता है। कॉलोनी लाइक है, प्लांट लाइक है। नेक्स्ट है पेनेटुलेशिया, जिसका पेनेटुला इसका एग्जाम्पल है, रेनिला इसका एग्जाम्पल है। वेरी वेरी यूनिक फीचर्स इनमें होते हैं। Colony is elongated and divide into proximal stalk और pedicles and distal rachis. Next order जो है इसकी सेकेंड सब क्लास है एंथोजोआ की, दैट इज अ जूएंथेरिया और एक्साकोरेलिया, जो सॉलिटरी और कॉलोनियल मेराइन फॉर्म में देखने को मिलता है। और इसके टेंटिकल सिंपल होते हैं, रेयरली ब्रांच्ड होते हैं, होलो कॉन्सेप्ट होता है। पॉलिप्स आर यूजुअली मोनोमॉर्फिक होता है। इसके ये डिफरेंट पांच ऑर्डर हैं। पहला ऑर्डर है एक्टिनेरिया, दूसरा ऑर्डर है मैड्रिपोरेरिया, नेक्स्ट ऑर्डर है जुएंथिया और नेक्स्ट ऑर्डर है एंटीपथेरिया और last one is the Ceriantharia. ये डिफरेंट ऑर्डर्स हैं जो इसमें देखने को मिल रहे हैं। पहला नेक्स्ट पहला है ऑर्डर एक्टिनेरिया, जिसमें एक्टिना एग्जाम्पल है, मेट्रीडियम एग्जाम्पल है, मेड्रिपोरेरिया में एस्टेरिया और फंजाई फंजिया इसका एग्जाम्पल है, फेविया भी इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट थर्ड ऑर्डर है जुएंथिया जुएंथिडिया, जुएंथी जोन्थस इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है ऑर्डर एंथीपथेरिया, जिसका एंटीपेथ्स इसके एग्जाम्पल है। तो ये Classes थी जो कि अपने क्लास एंथोजोआ था। नेक्स्ट लास्ट ऑर्डर है जिसका नाम है सीरियंथेरिया, जिसका एग्जाम्पल है सीरियंथिस। अगला पार्ट है जो यूनिक करेक्टर है polymorphism in coelenterate, very unique feature. Polymorphism means, poly means many, morphs means form. इसके बहुत सारे फॉर्म होते हैं, एक ही ऑर्गेनिज्म में अलग अलग फॉर्म्स पाई जाती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, पॉलीमॉर्फिज्म वर्ड यूज किया जाता है, जिसको बहुरूपता हिंदी में कहा जाता है। टू मेन फॉर्म्स होती है इसमें, पॉलिप और मेड्यूसा। पॉलिप जो होती है वो ट्यूबुलर और mouth is surrounding the tentacles, mouth के चारों तरफ, टेंटिकल्स के चारों तरफ, जो माउथ के चारों तरफ टेंटिकल्स होता है, और पेडल डिस्क इसमें सबस्ट्रेटम में पाई जाती है, और पॉलिप आर सेसाइल होता है। मेड्यूसी जो होती है अम्ब्रेला होता है, बाउल शेप्ड होता है, marginal tentacles and mouth centrally located on the projections. इसके अलावा जो मेड्यूसा होती है वो मोटाइल होती है। डिफरेंट टाइप के पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलता है। पहला है डायमॉर्फिज्म, जो दो, अगर एक ही एनिमल में दो जोइट्स देखने को मिले, एक तो गैस्ट्रोजोइट्स और गोनोजोइट्स, तो इसे डायमॉर्फिज्म कहते हैं, द्विरूपता कहते हैं। तो गैस्ट्रोजोइट्स का काम होता है फीडिंग करना और गोनोजोइट्स का काम होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना। ये बेसिकली डायमॉर्फिज्म हाइड्रा और ओबेलिया में पाया जाता है। Next one is the trimorphic condition. Trimorphic में गैस्ट्रोजोइट्स और गोनोजोइट्स के अलावा डेक्टाइलोजोइट्स भी पाया जाता है, जो डिफेंसिंग का काम करता है। नेक्स्ट आता है कि थर्ड जो कंडीशंस हैं वो कंडीशन है तीसरी स्टेज है इसकी पॉलीमॉर्फिक, यानी कि लार्ज नंबर ऑफ इसमें जुइट्स पाए जाएं एक इंडिविजुअल एनिमल में। इसका मतलब ये हुआ कि तीन से अधिक अगर जुइट्स पाए जाते हैं तो that is called is polymorphism. इसमें एक अपन ले सकते हैं कि इस टाइप का हाइड्रे, हाइड्रे एक्टिनानिया consist five type of poly, polyps होते हैं। पहला है गैस्ट्रो, गैस्ट्रोजोइड्स, दूसरा है डेक्टाइलोजोइड्स, तीसरा है टेंटिकुलोजोइड्स और चौथा है स्केलेटोजोइड्स और लास्ट है गोनोजोइड्स। तो पहला गैस्ट्रोजोइड्स में फीडिंग, डेक्टाइलोजोइड्स का काम प्रोटेक्शन, टेंटाकुलोजोइड्स का काम सेंसरी फंक्शन, स्केलेटोजोइड्स का काम spiny projection of chitin and last one in the gonozoids का काम रिप्रोडक्शन होता है। ये डिफरेंट फॉर्म्स हैं जो दिखाई गई है मॉडिफिकेशन ऑफ पॉलीफॉर्म्स में, गैस्ट्रोजोइड्स, डेक्टाइलोजोइड, गोनोजोइड्स। इनके अलावा पॉलिप्स की जो मॉडिफ-, मॉडिफिकेशंस और भी देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है coral and coral reef, that is a unique feature of, uh, coelenterate. Coral का मीनिंग यहाँ पर कॉलोनी ग्रुप में अगर को-, कोरल्स डेवलप करते हैं, कोरल्स जो होते हैं वो ग्रुप होता है पॉलिप्स का, और ये मैराइन में देखने को इनवर्टिब्रेट है और एंथोजोआ क्लास को बिलोंग करते हैं और इनका फाइलम निडेरिया होता है। कंपैक्ट कॉलोनी स्ट्रक्चर होता है। कोरल रीफ अगला पार्ट आता है। कोरल रीफ क्या होता है? अगर कोरल्स जो कोरल पॉलिप हैं वो एक साथ जुड़ जाते हैं, जुड़कर एक डेवलप करते हैं, कॉलोनी को डेवलप करते हैं, उसको कोरल रीफ कहते हैं। They are made up by the calcium carbonate. संसार में, अ, मेनली वर्ल्ड में तीन डिफरेंट टाइप के कोरल रीफ्स हैं, fringing types coral reef, barrier reefs और एटॉल। ये तीनों यूनिक फीचर रखने वाले होते हैं। और फ्लैट रीफ्स होते हैं, एरियाज होता है directly skirt of non reef, reef जो एरिया होता है वो फ्रिंगिंग होता है, fringing like. Barrier reef close to a non reef होता है, उसी टाइप का होता है, लेकिन यह बहुत सारे, अ, किलोमीटर्स तक होता है। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है कुछ, अ, यूनिक फीचर रखने वाले, Red Sea coast and Australian, जो ऑस्ट्रेलिया ग्रेट बैरियर रीफ जो होता है इसका एग्जाम्पल है। और last one that is a atoll are, uh, like circular barrier reef but without their central land mass. Very very, uh, unique, uh, figure features there. That is the references. Thanks.